शुभ दिन विद्यार्थियों, संस्कृत कक्षा में आप सभी का स्वागत है। संस्कृत विषय के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे पाठ सात। पाठ का नाम है सुवचनानि, अर्थात सुंदर वचन। कक्षा 8 में यह सप्तम पाठ है, यानी सातवां पाठ है। पाठ का अनुवाद आरंभ करते हैं। ओजस्विनी सखी तव हस्ते कस्य पुस्तकम अस्ति। ओजस्विनी कह रही है, मित्र तुम्हारे हाथ में किसकी पुस्तक है? शालिनी। शालिनी कहती है, इदम सुभाषितानां संकलनम् अस्ति। यह सुंदर वचनों का संकलन है। ओजस्विनी, सुभाषितं किं भवति? सुभाषित क्या होते हैं? शालिनी, सु यानी शोभनम, भाषितम वचनम, अर्थात सुंदर वचनम इति सुभाषितम। अतः सुंदर वचनों को ही सुभाषितम कहते हैं। ओजस्विनी कहती है, अस्माकम आचार्य वदति, हमारे आचार्य कहते हैं कि, यत् का अर्थ है यहाँ पर कि संस्कृत भाषायां सुभाषितानां विशालः भंडारः अस्ति। संस्कृत भाषा में सुभाषित यानी सुंदर वचनों का विशाल भंडार है। व्यवहारिक जीवने तेषां बहु उपयोगिता अस्ति। सामान्य जीवन में इनकी बहुत उपयोगिता है। ते अस्माकं पथ प्रदर्शनम् अपि कुर्वन्ति। ये हमारा पथ प्रदर्शन भी करते हैं। यह सुनकर शालिनी ने कहा, मम पाठ्यपुस्तके अपि कानिचित् सुभाषा सुवचनानि सन्ति, आगच्छ पठावः। मेरी पाठ्यपुस्तक में भी कुछ सुंदर वचन हैं, आओ हम दोनों पढ़ें। पहला श्लोक है सुंदर वचनों के अंतर्गत, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अन्वय है, गुरु ब्रह्मा अस्ति, गुरु विष्णु अस्ति, गुरुदेवः महेश्वरः च अस्ति, गुरु साक्षात परम ब्रह्म अस्ति, तस्मै श्री गुरुवे नमः। हिंदी अनुवाद होगा, गुरु ब्रह्मा है, गुरु विष्णु है, गुरु साक्षात ईश्वर हैं, अतः मैं श्री गुरु के चरणों में नमस्कार करता हूँ।
दूसरा श्लोक है, रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवा विद्याहीन न शोभन्ते निर्गिंधा इव किंशुका। अर्थात ये रूप यौवन संपन्ना विशाल कुल संभवा विद्याहीन संति निर्गिंधा किंशुका इव न शोभन्ते। अर्थात सुंदर होने पर और विशाल कुल में जन्म लेने पर भी विद्याहीन मनुष्य गंधहीन पुष्प के समान है। यानी अगर हमने सुंदर हम सुंदर हैं, हमने विशाल कुल में जन्म लिया है, फिर भी हमारी कोई उपयोगिता नहीं है अगर हम निरक्षर हैं या फिर विद्याहीन हैं। और हम उसी बिना सुगंध के यानी किंशुक पुष्प के समान है, जो देखने में तो सुंदर लगता है, परंतु उसकी कोई उपयोगिता नहीं होती। तीसरा श्लोक है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविश्यन्ति मुखे मृगा। अर्थात कार्य उद्यम के द्वारा ही, उद्यम यानी परिश्रम के द्वारा ही सफल होता है, न केवल सोच लेने से। जिस प्रकार सोते हुए शेर के मुख में स्वयं मृग यानी हिरण प्रवेश नहीं करते, उसी प्रकार केवल सोच लेने मात्र से कार्य सिद्ध नहीं होते, उसके लिए परिश्रम करना पड़ता है। चौथा श्लोक है, आपत्सु मित्रम जानीयात युद्धे शूरमृणेषु च भार्याक्षीणेषु वित्तेषु व्यसनेषु च बांधवान। यानी विपत्ति में मित्र की, युद्ध में वीरता की, ऋण में पवित्रता की, निर्धनता में पत्नी की और व्यसन में बंधुओं की पहचान होती है। पांचवा श्लोक है बच्चों, प्रियवाक्येन प्रदानेन सर्वतुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् प्रियं हि वक्तव्य वचने का दरिद्रता। अन्वय होगा, सर्वे जन्तवः प्रियवाक्येन प्रदानेन तुष्यन्ति तस्मात् प्रिय ही वक्तव्यम वचने दरिद्रता का। अर्थात मीठे वचन बोलने से सभी प्राणी प्रसन्न होते हैं, अतः मीठे वचन बोलने में कैसी कंजूसी। छठा श्लोक है, उद्यमं साहसं धैर्यं युक्ति विद्या पराक्रमः षडेते यत्र वर्तन्ते तत्र देवः सहायकः।
उद्यम, साहस, धैर्य, युक्ति, विद्या और पराक्रम, जहाँ पर ये छह गुण पाए जाते हैं, वहाँ देवता स्वयं सहायता करते हैं। अंतिम और सातवां श्लोक होगा, विद्वत्वं च नृपत्वं च नैव तुल्य कदाचन, स्वदेशे पूज्यते राजा, विद्वान सर्वत्र पूज्यते। अन्वय, विद्वत च नृपत्व च कदाचन तुल्य न अस्ति, राजा केवलं स्वदेशे पूज्यते किंतु विद्वान सर्वत्र पूज्यते। इस श्लोक के द्वारा विद्वानों की विशेषता बताते हुए कहा है कि राजा और विद्वान की कभी तुलना नहीं की जा सकती। राजा केवल अपने देश में सम्मान पाता है, लेकिन विद्वान सभी जगह पूजे जाते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी इस पाठ को पढ़कर पाठ के अर्थ को आत्मसात करने का प्रयास करें। धन्यवाद।